स्री सिवाई नमस्तुब्यम दोस्तो आप सब का श्वागत है मेरे चैनल पुनम देवगर में तो दोस्तो आज ग्रहन का है दूसरा दिन तो सुबह सवेरे उठके नहा के देखिए मैं सारी प्रतिमाओं को नीचे उतार ली हूँ सुबह सुबह थोड़ी ठंड लग रही है इसलिए मैं सौल लगाई हूँ क्योंकि बाल धोके नहाई हूँ आज जबकि कल मेरे पुर्णिमा के ब्रत थे ब्रत करने के बाद बाल नहीं धोना चाहिए पर मैं धोई हूँ क्योंकि कल ग्रहन थे इसलिए दोना पड़ा तो देखिए मैं सारे भगवन के वस्त्र माला मुकुट सब दोके अच्छे से पसार ली हूँ फूल भी तोड़ ली हूँ आज नहाने के बाद फूल तोड़ी हूँ ये सारे कपड़े दस मिनट में सुख जाएंगे तब तक मैं भगवान का दर्बार साफ करूंगी तो देखिए यहां सारी प्रतिमाओं को रखके सबसे पहले उनका दर्बार साफ कर रही हूँ फिर सारे पोतों को अच्छे से पहुचूंगी तो यहां पर पहले में जल से साफ की हूँ फिर थोड़ा सा गंगाजल लेके पहुच ले रही हूँ सब जगह सुद्ध करके इस तरह से अच्छे से लाल कपड़ा लगा दी हूँ और नीचे नया कपड़ा ही लगाई हूँ लाल कपड़ा थोड़ा गंदा हो गया था तो कपड़ा जडूर लगाना चाहिए उसके बाद ही प्रतिमा रखना चाहिए हमें डिरेक्ट प्रतिमा को नीचे जमिन पे नहीं रखना चाहिए तो मैं लाल मारकिन अच्छा सा लगा दी हूँ अभी लड़ु गोपाल जी के वस्त्र चेंज करूंगी नहला ली हूँ मैं उनको तो इनके भी सारे मुकूट मुर मुकूट बाल सब धोके में च्छत्य पसारी हूँ अभी लगाओंगी सुपने के बाद यहां बोले बाबा को अस्तनान नहीं कराई हूँ तो इने भी मैं गंगाजल से अच्छे से अस्तनान कराके दूसरी बरतन में रखूंगी तो कि मैं ग्रहन लगे हैं तो भगवन भी असुद्ध हो जाते हैं तो उन्हें भी सुद्ध करना पड़ता है तो इस तरीके से हमारे घर में हमेशा पूजा होती है तो यही देख के मैं सिखी हूँ कहीं मैं किसी से नहीं सिखी हूँ हमारे घर में हमेशा ऐसे ही ग्रहन के अब मैं करूंगी सबको चंदन और शिंदूर का टिका लगाऊंगी बस्त्र तो थोड़े देर बाद मैं सबसे पहले गंगा जल डालूंगी उसके बाद देखिए सब भगवन की प्रतिमा में मैं चंदन लगाऊंगी देवी मा को मैं शिंदूर लगाऊंगी प्रतम पूजा गनेश भगवान की होती है तो पहले मैं गनेश भगवान को चंदन लगा रही हूं फिर यहां लड़ू गोपाल जी को लगा रही हूं विश्नु भगवान को लगा रही हूं सारे भगवन को पहले चंदन फिर अभी मैं सिंदूर लगाऊंगी तो देखिए मैं सब मैं पूरा का फूल चढ़ाएं तो और मुझे भी बहुत ही कुसी मिलती है अपने हाथों से लगाए हुए फूल तोड़के जब भगवन को चढ़ाती हूं तो इतनी कुसी मिलती है कि पूछिये मत और ये जो मैं उरूल का फूल चढ़ा रही हूं ये दो दीन तक खिले हुए रह साती हूं तो ऐसे के ऐसे ही खिले हुए रहते हैं तो यहां जो भी फूले में भगवन के चर्नों में समर्पित कर रही हूं उसके बाद मैं यहां लडू गोपाल जी को देखिए भोग लगा रही हूं आज है रवीवार तो कली मैं तुलसी का पत्ता तोड़के रख ली थी जो कि आज मैं लडू गोपाल जी को भोग लगाई हूं तुलसी पत्ता वैसे भी असुद नहीं होते हैं तो यहां पे मैं सारे शीव परिवार को एक जगह पे रख्यूँ यहां पे देवी मा और जितने भी मेरे भगवन है उनको में यहां पे रख्यूँ ओधर मैं शीव परिवार रखी हूँ भोग लगाने के बाद ऐसे दिया जलाना चाहिए अधिया जलाने के बाद जब पूजा हमारी पुर्ण हो जाए तो इस तरह से दिये को चावल के उपर रखना चाहिए हमें कभी भी ऐसी ही दिया नहीं रखना चाहिए अगर चावल नहीं है तो प्लेट में भी आप रख सकते हैं पर मैं यहां प्लेट में भी रखी हूँ और चावल के उपर भी रख रही हूँ और फिर दोस्तों पूजा हो जाने के बाद हमें आचमन करना चाहिए जल से या फिर गंगा जल से इस तरीके से गुमा के गोल गोल और बोलना चाहिए प्रभुजी मे माघुमा के गिराना चाहिए तो देखिए दोस्तों मेरी घर की पूजा हो चुकी है अच्छे से और मैं यहां आ गई हूँ सुरी भगवान को जल चड़ाने के लिए तांबे के लोटे में लाल फूल डालके तो दोस्तों आप सब को आज की मेरी वीडियो कैसी लगी कॉमें में जरूर बताईएगा अगर अच्छी लगी हो तो लाइक सस्क्राइब एंड सेर जरूर कीजिएगा मिलती हूँ आप सबसे में कल की वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई रादे रादे एवरिवन